खरवार समाज के शेकड़ों लोग जाती परमाल पत्र जारी करने को लेकर जिला कलेक्टर में बैठे धरने पर बिगत छे दिनों से धरने पर बैटा है खरवार समाज के शेकड़ों लोग जाती परमाल पत्र जारी करने को लेकर जिला कलेक्टर परिसर में इस्तिधरना एस्तल पर बिगत छे दिन बीतने के बाद भी अब तक परसासंदोरा मांग पूरी ना होने पर खरवार बिरादरी के लोगों में अक्रोस ब्याब थे जहां आज कलेक्टर परिसर में डियम कार्याले के सामने खरवार समाज के लोगों ने अपने आदिवासी होने का परिचे देते हुए हातों में तीर कमान पुलहरी लेकर जम कर परदर्शन किया इवा नेता राकेश खरवार ने कुछ प्रसासनिक अधिकारियों को खरवार बिरोधी बताया कहा वो नहीं चाहते हैं कि खरवार समाज का जाद परमालपत्र बने जो कहीं ना कहीं एक साजिस के तहत है जबकि शासन से परमालपत्र जारी करने का आदेस है और जिलादिकार के लिए बलिया से अखले शेनी की रिपोर्ट मोहदे तक पहुचाने के कार हम लोंने कर रहे हैं हम चाहते हैं कि हमारी मांगे जो है पूरी हो जो सब्सक्राणिक कारे में आती है क्या मांगे आपकी क्या मांगे आपके हमारी मांग ये है कि हमारा जाती प्रवापत्र जो है और उसको लबता से जारी किया जाए और ये जो है सासना देश के जो हैं उस पर जारी किया है है जारै पर जार पा जर्माबस्ति यहां तो नहीं है तो बात आप कर रहे हैं वह विरादरी यहां तो नहीं है जो दूसरी जगह है कि आप सकते हैं कि जो है आदिवासी समाज बल्या में नहीं है घरवार आँ थापी थोकत जो है बल्या और तमाम जगहों में जाने की कार हम लोगने पूरुजों ने किया हुआ इसके बारे में तो मुझे बहुत डिटेल नहीं मालूम है कि जिला अधिकारी महोदे को अतना आपको मालूम नहीं आपको मालूम नहीं आप प्रद्रशन करने आप चले हैं जिला अधिकारी महोदे को जो है कई बार जो अगत कराया गया है कि हमारा जातीमापत्र बने जिला अधिकारी महोदे द्वारा जो है आदेश भी पारित हुआ है कि खरवार जाती के जातीमापत्र बनना चाहिए लेकिन कुछ जो है खरवार विरोधी जो अधिकारी है जो नह चीजिक होगी आपके खरवहार विजादरी पुड़ी संख्या में। झालुट झालुट